एक छोटा लड़का और एक छोटी लड़की गार्डन में खेल रहे थे उस छोटी लड़के के पास बहुत सारे कंचे थे और उस छोटी लड़की के पास बहुत सारी चॉकलेट्स थी लड़के को लाला चाया उसने लड़की से काया तुम न मेरे सारे कंचे लेलो और अपनी सारी चॉकलेट्स मुझे दे दो लड़की कुछ देर सोचती रही लेकिन फिर वो तयार हो गई लड़का अपने कंचों को लेने के लिए चला गया उसने जब सारे कंचों को हाथ में उठाया तो एक बड़े और सुन्दर से कंचे को अपने पास छपा लिया और बाकी सारे कंचे लड़की को दे दिया जिसके बदले में लड़की ने अपने सारी चॉकलेट्स उसे दे दी उस रात को लड़की को बहुत अच्छी नीन आई परंतु लड़का ये सोचकर सारी रात नहीं सोपाया कि जैसे उसने बड़े कंचे को अपने पास छपा लिया था लड़की ने अपने पास कितनी चॉकलेट्स छुपाई होंगी प्रियों जब हम अपने किसी रिष्टे में अपनी पूरी इमानदारी नहीं देते हैं तो हम भी यही सोचते हैं कि शायद अगले ने हमसे पूरी इमानदारी के साथ बरताओ किया है या नहीं किया है देखे वो रिष्टा माबेटे का हो सकता है पती पतनी का हो सकता है या फिर दोस्तों का भी दोस्तों परमेशुर का वचन हमें सिखाता है कि हम अपने ही समान अपने सब रिष्टों की ही परवा करें कि हम उन सब के साथ खोशी के साथ रह सकें